ओम सिरी गनेश आइनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं कुम्भ राशी वालू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 नवंबर से 12 दिसंबर याने कि इन 15 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि ग्रहनक सत्रों के इसाब से इन 15 दिनों का समय आपके लिए किस प्रकार रहने वाला हैं ग्रहनक सत्रों के इसाब से इन 15 दिनों मे आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजिनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपुन जानकर इस वीडियो में आपको देने वाले हैं जा दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके 28 नवंबर से 12 दिसंबर याने कि 15 दिनों के शंपुन और सटीक रासी फलक के बारे में बताने वाले हैं वीडियो आप से भी लोगों के लिए महत पुन हैं अंतर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें, सबसे पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं भगवान बहुलेनात के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट स्पोक्स में जै बहुलेनात अवश्य लिखें जिससे भगवान बहुलेनात का असिर्वाद आपको शीदे प्राप्त हैं हो सके चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा भगवान बहुलेनात का असिर्वाद से आपके लिए 28 नवंबर से 12 दिसंबर याने किन 15 दिनों का यह बहत पापून समय दोस्तों अब समय पून तहां आपके पक्ष मेहें वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाह में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसंता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफलता हंसिल करेंगे अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी छुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिशा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्पपून मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके लिए एप्रतियासित लाब की इस्तिती बन रही हैं इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्तान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुती लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतीत करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसियां महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा सम्मंदित कारों में भी समय व्यतीत होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बढ़ते कोई नकारातमक बात आपसी सम्मंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टानले की भी प्रबर्ती रहेगी विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अत्म कमियों को दूर करके आप भेतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ ज़्यादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना करें समय का सद्योप्योग करें दोस्तों साथ साथ कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत्पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भेह है कई बार किसी मुद्दे पर ज़्यादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत्पपूर्ण उपलब्दी भी आपके हाथ से निकल सकती है थोड़ा सावधान रहें शेयर, शट्टा, आदी में किसी प्रिकार का आप निवेश ना करें तथा साती सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महवानों के आगमन से कुछ महत्पूर्ण काम भी रुक सकते हैं इसलिए अपने काम काज के प्रती सजग रहें साती सात पुराने जगडे दोबारा उभर सकते हैं पढ़ाई कर रहें, बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्बंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलताएं भी प्राप्त होंगी कभी-कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पति-पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पति-पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वेवारी के संबंद मधुर रहेंगे परंतु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेसानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कौन से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुशलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मक परणाम हासिल होंगे शैयोगियों और कर्मचारियों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें जिस कार्यों को आप सहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुश्किल भरा होगा इसलिए अपने कार्य के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवशक्ता है नोकरी पेसा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कार्य छेत्र में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेद सारियों का भी निर्वाहन आप बखू भी करेंगे नोकरी पेसा व्यक्ति अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रिकार का प्रियास ना करें क्योंकि किसी प्रिकार की मान हानी के भी योग बन रहे हैं कुछ ने विवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त हो और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपून योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्षय को ट्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिलेग कार्य छेत्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंद विख्षित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्य भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबबबी व्यक्तियों की सला अवश्य ले आपके ये लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त के द्रश्टी कौन से कफ और खांसे की वज़े से गले में और छाती में सूजन महसूस होगी लापरवाही बिल्कुल भी आप ना करें और उचित इलाज ले साती सात अत्यादिक काम की वज़े से ठकान वे कमजोरी महसूस होगी शमय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्चक है साती सात अपने खानपान बर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भोजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भोजन करें जो आपके स्वास्त के लिए बहुती स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें